मैं तो मंत्री पद का इस्तीफा हमेशा जेब में रख के चलता था। देश में अठासी परसेंट समाज होने के बाद भी हम तुम्हें प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति सब कुछ तुम्हें तो बनाते आ रहे हैं। यही बाईस प्रतिज्ञा आपकी सरकार ने शिलापट पे लगा के दीक्षा भूमि नागपुर में लगाई है। लेकिन मैं धन्यवाद करूंगा इस मौके पर मोहन भागवत जी का। लोग गुलाम बने नहीं रहना चाहते, लोग दोबारा से अपने बच्चों को गुलाम नहीं देखना चाहते। भारत के अंदर पिछले लगभग साढ़े तीन हज़ार साल से धर्मशास्त्रों में लिखकर भारत के अठासी परसेंट लोगों को पढ़ने लिखने से, ज्ञान से वंचित रखा, व्यापार करने से वंचित रखा, संपत्ति से वंचित रखा, मानव अधिकार से वंचित रखा, उनका स्वाभिमान कुचल के रखा, जानवर से बदतर जीवन जीने के लिए उन्हें मजबूर किया। और डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने जब उनका भारत के संविधान के माध्यम से उनको सभी के समान कानूनी दृष्टि से कर दिया, उनके पढ़ाई के रास्ते खोल दिए, उनके नौकरी के रास्ते खोल दिए, उनके व्यापार के रास्ते खोल दिए, लेकिन वो इन लोगों को पचा नहीं और इन्होंने धीरे धीरे देश में जो सरकारी शिक्षा व्यवस्था को तबाह कर दिया। मैंने खुद सर्वे किया है, देश के जितने सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के जजेज हैं, जितने सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं, सीनियर इंजीनियर डॉक्टर्स हैं, सीनियर प्रोफेसर साइंटिस्ट हैं, वो सरकारी से पढ़े हैं या प्राइवेट से पढ़े हैं। तो मेरे सर्वे में निकल के आया कि 98% से ज़्यादा सरकारी स्कूल से पढ़े हैं। तो मैंने सोचा फिर ये सरकारी स्कूल बंद क्यों किए जा रहे हैं, सरकारी स्कूल की स्थिति को बिगाड़ा क्यों गया? तो ये समझ आया कि ये लोग, इनको ये पचा नहीं कि जो हज़ारों साल तक गुलाम रह के जिन जिन्होंने इनकी चाकरी की है, आज वो लोग पढ़ लिख के बराबर आके खड़े होने लगे तो इनको पच ही नहीं रहा है। तो इसलिए एक तरफ तो इन्होंने पढ़ाई को महंगा कर दिया, और ये जान के दुख हो रहा है, मेरा सर्वे बताता है कि पिछले पंद्रह से बीस सालों में डेढ़ लाख से ज़्यादा सरकारी स्कूल उन्होंने बंद कर दिए। तो एक तरीके से एक तरफ शिक्षा छीन ली, दूसरी तरफ ठेकेदारी प्रथा ला के नौकरियाँ छीन ली, और तीसरी तरफ जहाँ नौकरियाँ बची भी थी, चाहे वो ओ एन जी सी हो, गैस कंपनियाँ हो, पेट्रोलियम कंपनियाँ हो, इंश्योरेंस कंपनियाँ हो, बैंकिंग हो, बालको हो, नालको हो, एयर इंडिया हो, रेलवे हो, सब कुछ तो ये प्राइवेटाइज करते जा रहे हैं। तो वहाँ वैसे नौकरी हमारी ख़त्म है, और उद्योग धंधों में हम हैं नहीं, व्यापार में हम हैं नहीं, पैसा इतना है नहीं कि हम व्यापार कर लें। तो ये इसका मतलब ये हुआ है, हमें फिर से गुलाम बनाना चाहते हैं, फिर से हमें वही साढ़े तीन हज़ार साल तक जो हमने झेला है, फिर से हम वही झेलें, वो करना चाहते हैं। इस बात से लोग परेशान हैं कि आज हमारे लोगों के साथ मूछ रखने पर हत्या हो रही है, घड़ा छू लेने पर हत्या हो रही है, मंदिर में चले जाने पर हत्या हो रही है, मूर्ति छू लेने पर हत्या हो रही है, बहन बेटी के साथ सामूहिक बलात्कार करके उन्हें फांसी पर लटकाया जा रहा है। ना देश के प्रधानमंत्री बोलते हैं, ना देश के गृह मंत्री बोलते हैं, ना देश की किसी पार्टी के बड़े नेता बोलते हैं। तो इस बात से परेशान होकर मेरे मेरा जो बहुजन समाज है, दलित, पिछड़ा, वंचित, आदिवासी, अति पिछड़ा, ये सब लोग को ये महसूस हुआ कि ये इसका मतलब ये एक साजिश हमारे साथ रची जा रही है। और फिर उन्होंने जब इतिहास को पढ़ा, और हम लोग भी पढ़ा रहे हैं जगह जगह जाके पूरे देश में, कि इसका कारण सिर्फ एक है कि हमारे समाज के लोग बेसिकली बुद्धिस्ट हैं, हमारे पूर्वज बौद्ध रहे हैं, और हमारे राजा सम्राट महान अशोक के टाइम पर लेके म्यांमार से ईरान तक पूरा भारत बौद्धमय था। लेकिन मौर्य वंश के अंतिम सम्राट राजा बृहद्रथ के सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने उनकी धोखे से छल कपट से हत्या की, बौद्ध मठ चौरासी हज़ार बौद्ध मठ तोड़े, बौद्ध साहित्य जलाया, बौद्ध भिक्षुओं की हत्या कराई और ऊंच नीच और छुआछूत पर आधारित व्यवस्था को दोबारा से भारत में स्थापित किया। तो ये हमारे लोग समझ गए कि हमारे तो पूर्वज बौद्ध थे। तो आज भारत का अठासी परसेंट समाज ये महसूस कर रहा है कि हमारा समाज बौद्ध था, और ये भी महसूस कर रहा है क्यों डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने चौदह अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। ऐसे कौन से कारण थे कि तेईस सितंबर उन्नीस सौ सत्रह को पारसी धर्मशाला से डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का जाति पता लगने के बाद सामान बाहर फेंक दिया। वो कमाटी बाग गए और वहाँ जाकर उन्होंने देखा कि अभी ट्रेन में तो टाइम है, तो कमाटी बाग बैठ के ट्रेन के कि भाई ट्रेन अभी टाइम है, और वहाँ एक पेड़ के नीचे बैठ के रोने लगे कि इतनी विद्वता हासिल करने के बाद भी उसके बाद मेरे साथ ये जुल्म जाती। तो उन्होंने उसी दिन वहाँ संकल्प लिया तेईस सितंबर उन्नीस सौ सत्रह को। इसीलिए कमाटी बाग को संकल्प भूमि के नाम से जाना जाता है कि मैं अब अपना पूरा जीवन अपने समाज के हक अधिकार के लिए, उनको आज़ादी दिलाने के लिए लड़ाऊंगा। और आज हमें भी ये महसूस हो रहा है कि बाबा साहेब की जो प्रतिज्ञा थी और उन्होंने जो बाईस प्रतिज्ञा देकर बुद्ध धर्म की दीक्षा ली, और तभी से हर साल हजारों स्थान पे करोड़ों लोग बौद्ध धर्म की दीक्षा लेते हैं, बाईस प्रतिज्ञाएं दोहराते हैं। तो यही कारण है कि लोग बुद्ध की ओर आ रहे हैं, लोग समझ रहे हैं, सच को जान रहे हैं। लोग गुलाम बने नहीं रहना चाहते, लोग दोबारा से अपने बच्चों को गुलाम नहीं देखना चाहते, लोग उस नारकिक जीवन को नहीं जीना चाहते, लोग नहीं चाहते कि उनके बच्चे फिर उसी स्थिति को झेले जो हमारे पूर्वजों ने झेली है। ये कारण है जिसकी वजह से लोग बुद्ध धर्म की दीक्षा ले रहे हैं। देश में अठासी परसेंट समाज होने के बाद भी हम तुम्हें प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति सब कुछ तुम्हें तो बनाते आ रहे हैं। शर्म नहीं आती है कहते हुए कि एक आदिवासी महिला को बनाया है। मुझे तब बहुत बुरा लगता है जब कोई कहता है दलित प्रधानमंत्री, दलित मुख्यमंत्री, दलित राष्ट्रपति, दलित मुख्य न्यायाधीश। क्यों भाई? जब आपकी जाति का समाज का बनता है, हम बोलते हैं क्या कि फला जाति का? आप तो देश को तोड़ने की साजिश, इसी तरह से देश बढ़ता है। बीजेपी के नेताओं को शर्म आनी चाहिए। सच बताऊं तो ये देशद्रोही हैं। यही लोग हैं जो धार्मिक जुलूसों में नंगी तलवारें लहराते हैं। यही लोग हैं जो जाति और धर्म के नाम पे देश में उन्माद पैदा कर रहे हैं, आतंक पैदा कर रहे हैं। ये चलेगा नहीं, पूरे देश के लोग समझदार हैं। लोग आपको ज़्यादा अब स्वीकार करने को तैयार नहीं हैं, आप तैयार हो जाइए, आपको भुगतना पड़ेगा, आपको लोग नकारेंगे। अब अभी गुजरात में ही देख लीजिए, गुजरात में आप हारने वाले हैं, तभी तो ये आपने मुद्दा बनाया है। ये मुद्दा था नहीं, क्योंकि यही बाईस प्रतिज्ञाएं आपकी सरकार के आपके सरकार ने छापी हैं। यही बाईस प्रतिज्ञा आपकी सरकार ने शिलापट पर लगा के दीक्षा भूमि नागपुर में लगाई हैं, और उसी सर उसी नागपुर के दीक्षा भूमि में इसी आयोजन में इसी आयोजन के अंदर अशोक विजयदशमी के पर्व पर आपके मुख्यमंत्री जाते हैं, आपके केंद्र के कई कई मंत्री गए। ठीक है, आप काला धन वापस लाने की बात करते थे, नहीं ला पाए, फेल हो गए आप लोग। आपने नोटबंदी कुछ कह के कि फेल हो गए आप लोग। आप कहते थे अच्छे दिन लाएंगे, आपने सबके जीवन में इतनी बदहाली ला दी है, उनका जीवन बर्बाद कर दिया है। ठीक है, आप अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, आप सरकार नहीं चला पा रहे हैं, आप देश को तोड़ रहे हैं, लेकिन देश को नहीं तोड़ने देंगे लोग। ध्यान रहे, लोग देश के समझदार आपको जवाब जरूर देंगे। और हम डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के सिपाही हैं, बाबा साहेब के बुद्ध को मानने वाले लोग हैं। आप हमारे लोगों पर जुल्म जाति कर रहे हो, हम तक चुप हैं, हम चुप नहीं रहेंगे। या तो आप समझ जाइए, वरना आपका बुरा टाइम आने वाला है। लेकिन मैं धन्यवाद करूंगा इस मौके पर मोहन भागवत जी का। कम से कम आरएसएस चीफ ने पहली बार ये तो स्वीकार किया है कि ये वर्ण व्यवस्था जातिवाद बुरी चीज़ है, अब इसको छोड़ना चाहिए। लेकिन ये केवल भागवत जी बोलने से काम नहीं चलेगा, इसको आपको आचरण में लाना पड़ेगा। आपकी बहुत शाखाएं लगती हैं, मैं जानता हूँ, मेरे बहुत सारे आप साथी आपकी शाखाओं में रहे, लेकिन आपके वहाँ देख कर बाद में वापस आ गए छोड़ के। अगर आप चाहते हैं देश मजबूत हो और आप जो जो बोल रहे हैं दिल से बोल रहे हैं, तो अपने शाखाओं में ये प्रचार कीजिए कि अब जातिवाद छुआछूत मुक्त भारत का निर्माण करेंगे। मैं तो मंत्री पद का इस्तीफा हमेशा जेब में रख के चलता था, क्योंकि जहाँ बात मेरे समाज की हक अधिकार की आएगी वहाँ मैं एक क्षण मंत्री रहना पसंद नहीं करूँगा। मेरे से किसी ने इस्तीफा मांगा नहीं है। इस्तीफा तो मैंने इसलिए दिया है कि मेरे समाज के ऊपर जुल्म जाती हो रही, कोई बोल ही नहीं रहा है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री किसी प्रदेश का, गृहमंत्री, कोई भी नहीं बोलता है। और वो जातिवादी लोग वो भी कुछ नहीं बोलते, कहते हैं अब ये हिंदू को तोड़ रहे हैं। अबे आप तोड़ रहे हो हिंदू को तो भाई। और ऊपर से मेरी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल जो शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, रोजगार, मतलब लोगों के विकास की योजनाओं पे काम कर रहे हैं, लोगों के लिए काम कर रहे हैं, उसको बदनाम करने की कोशिश, जबकि उनको पता भी नहीं है दीक्षा भूमि का प्रोग्राम में मैं जा रहा हूँ, ना मेरी पार्टी को पता है, ना ये पार्टी का प्रोग्राम है। ये तो मिशन जय भीम जिसको हमने बनाया और the Buddhist society of India जिसको डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर बनाया, उन दोनों का मिला जुला प्रोग्राम रहा है। उसे आपत्ति क्यों इनको? अभी नौ नौ तारीख को कल ही लखनऊ के अंदर हुआ, वहाँ भी हज़ारों लोगों ने दीक्षा ली है। पूरे देश के अंदर लगभग डेढ़ लाख लोगों ने पिछले एक सप्ताह के अंदर दीक्षा ली है। तो ये ये और कहीं तो इन्होंने वीडियो नहीं चलाई, किसी ने न्यूज़ चैनल ने चलाई, ना बीजेपी ने कुछ बोला। तो केवल मेरे इस प्रोग्राम में उन बाईस प्रतिज्ञाओं को जिन्होंने बाबा साहेब ने ने दोहराया और सब उससे दोहराते आए हैं सालों से, उनको सब लोगों के साथ मैंने भी दोहराया है। राजरतन जी ने दीक्षा वो बाईस प्रतिज्ञाएं बोली और सबने उसको दोहराया, मैंने भी दोहराया। इसको इस तरह मुद्दा बनाना बेसिकली ये लोग डर गए। ये चूंकि ये ये बीजेपी हार रही है गुजरात के अंदर, इन्होंने जो डर का शासन करके लंबे समय तक राज किया ना, अब इनको हार पच नहीं रही है, इसलिए इस इस बाईस प्रतिज्ञाओं को मुद्दा बना के झूठ का तूफान बना दिया इन्होंने। हमने हमारे पूरे भाषण देख लिए, पूरा प्रोग्राम देख लीजिए, लाइव चला है। ढाई घंटे के प्रोग्राम में किसी धर्म के ऊपर कोई हमला नहीं है, किसी की आस्था को ठेस नहीं पहुंचाई। और हम तो वैसे भी बुद्ध को मानने वाले हैं, शांति और मानवता को मानने वाले हैं, हम तो किसी दूसरे की भावना को ठेस पहुंचा ही नहीं सकते कभी। हाँ, हजारों साल से हमारी भावना को ठेस जरूर पहुंच रही है, हम तो बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन अब नहीं करेंगे, अब हम लड़ेंगे। भारत एक विविधताओं का देश है, भारत में अनेकों धर्म और हजारों जातियां हैं।
सब लोग हज़ारों साल से मिलके रहते आए हैं और वहाँ इस तरह की बात करना कि आप इससे मत खरीदिए। जरा मैं पूछना चाहता हूँ, अगर आप कह रहे हैं मुस्लिम से सामान मत खरीदिए, अगर सारा दलित बहुजन पिछड़ा आदिवासी कह दे कि भाई अब आप बनिए से ब्राह्मण से इनसे सामान मत खरीदे तो क्या होगा? या इससे क्या देश चलेगा? क्या इससे देश कमज़ोर नहीं होगा? अरे यार क्यों आप जाति और धर्म के नाम पे उन्माद कर रहे हो? क्यों देश को तोड़ने की साजिश कर रहे हो? तुम आतंकवादी हो बेसिकली, देशद्रोही हो तुम लोग। देश के लोग जवाब देंगे इनको, वर्मा जी को भी समझ आ जाएगा। और ये पुलिस कहाँ है? पुलिस मुकदमा दर्ज क्यों नहीं कर रही उनके खिलाफ? नहीं, नहीं, बेसिकली बीजेपी देश को तोड़ना चाहती है। सवाल उनका बाईस प्रतिज्ञाओं से है ही नहीं, और वो धार्मिक भी नहीं है, वो अधर्मी लोग हैं। धार्मिक लोग न्याय के पथ पर चलते हैं, धार्मिक लोग सबके मान सम्मान का इज्जत करते हैं, धार्मिक लोग सबके आस्था और अधिकारों की इज्जत करते हैं। धार्मिक लोग कभी किसी की आस्था को ठेस नहीं पहुंचाते। मैं धार्मिक व्यक्ति हूँ, मैं बुद्ध के धर्म को मानता हूँ, मैं किसी की आस्था को ठेस पहुंचा ही नहीं सकता कभी।
It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust journalism.